स्वास्थ और संदरी के वीडियोस को देखने के लिए हमारे चनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल के बेल आइकल को क्लिक कर दे ताकि हमारे आने वाले वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहे स्वास्थ और संदरी नमस्कार दोस्तों स्वास्त है और संदरे में आपका एक वर फिर से स्वागत है आज हम इस वीडियो में बात करेंगे बालो में आवला पाउडर के साथ नारियल तेल यानी कोकोनट ओयल लगाने के कुछ बहतर इन फायदों के भारे में बालो को सिल्की शाइनी वो सौफ्ट बनाने के लिए आवला का पाउडर काफी फायदे मन माना जाता है आवला पाउडर में विटामिन C, आईरन, पोटेशियम जैसे कई ऐसे पोशक दत्तों पाई जाते हैं जो बालो की ग्रोथ को तेज कर देते हैं आवला पाउडर का नियमित इस्तमाल करने से बालो में प्र पाउडर को नट ऑईल खूब इस्तमाल में लाये जाता है नारियल तिल के इस्तमाल से ना केवल बाल मुलायम वचमकदार बनते हैं बलकि बालो से जुड़ी कई समस्याओं को दूर करने में भी मदद मिलती है नारियल तिल गहराई तक जाकर बालो को पोशन देता है जिसस इन दोनों को साथ मिलाकर लगाने से फायदा भी डवल हो जाता है तो फिर आवला पाउडर और नारियल तिल को बालो में कैसे अपलाई करना है इसके बार में जाने के लिए बनेर इस वीडियो के साथ इसके लिए एक बॉल में एक चमच आवला पाउडर ले ले इसके बाद इसमें एक से दो चमच नारियन तिल डाल कर अच्छे से मिक्स कर ले जब यह अच्छे से मिक्स हो जाए तब इसे हेर डाइब ब्रश की मदद से अपने पुरे बालो में अपलाई कर ले एक से दो घंटा इसे अपने बालो में लगा रहने दे फिर पानी से बाल धोले बहतर रिजल्ट पाने के लिए वीक में दो से तीन बारी से ज़रू ट्राय करें आवला पाउडर और नारियल तिल का पैक बालो को गहराय तक पोशन देता है जिससे बालो की जरे मजबूत बनती है इस पैक को नियमित अपने बालो में लगाने से बाल लंबे, घने वकाले बनते हैं साथी बालो में प्राकृतिक चमक भी आ जाती है तो फिर आज आपने इस वीडियो में बालो में आवला पाउडर के साथ नारियल तिल यानि कोकोनट ओयल को कैसे अपलाई करना है इसके बारे में जाना आशा है आपको हमारा ये वीडियो अवशे ही पसंद आया होगा हमारे नए-ने स्वास्ति और चौंदरे संबंधी जानकरियों को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए तथा हमारे वीडियो पसंद आई हूँ इससे लाइक और शेयर जरूर करें ताकि इससे तरफ हम नए-ने जानकारियों आप तक पहुचाते रहें धन्यवाद